साईराम बच्चों, आज हम अपनी पाठ्य पुस्तिका हिंदी व्याकरण का पाठ सत्रह पढ़िए और समझिए करेंगे। यहाँ हमें एक आकलन करना है। क्या करना है? आकलन। तो बच्चों, पेज नंबर 56 अपनी व्याकरण की पुस्तिका में निकाल लीजिए। आकलन शुरू करने से पहले हम कुछ और भी समझ लेंगे। बच्चों, गर्मियों की छुट्टियाँ शुरू होने से पहले मैंने आपको एक प्रोजेक्ट वर्क भी करने को दिया था। दिया था ना? प्रोजेक्ट वर्क यानी परियोजना कार्य। और आपको क्या बताया था कि ये हमारा एफ ए वन का प्रोजेक्ट है और इसके लिए मार्क्स भी हैं। बताया था ना आपको? तो जिन बच्चों ने इसे कर लिया है, बहुत अच्छी बात, और अगर नहीं किया है तो आज मैं आपको फिर से समझा रही हूँ। तो बच्चों, आप जल्दी से जल्दी इसको पूरा करके रख लीजिए। इसे कब और कैसे मुझे भेजना है ये मैं आपको बता दूंगी। तो हमारा पहला प्रोजेक्ट है क, किन्हीं पांच जंगली जानवरों के नाम लिखिए तथा जंगल के राजा शेर का चित्र बनाकर उसके बारे में पांच वाक्य लिखिए। जंगली जानवर यानी वे जानवर जो जंगल में रहते हैं, जैसे शेर, चीता, हाथी, तो किन्हीं पांच जानवरों के नाम यहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद आपको शेर का चित्र बनाना है। बनाना नहीं आता कोई बात नहीं, एक दो बार प्रैक्टिस कीजिए तो आपको ज़रूर बनाना आ जाएगा। उसके बाद शेर के बारे में पांच वाक्य लिख दीजिए, जैसे शेर जंगल का राजा होता है, शेर बहुत शक्तिशाली होता है। इस तरीके से आप पांच वाक्य यहाँ लिख देंगे। फिर दूसरा है ख, इसमें क्या करना है आपको? किन्हीं पांच पालतू जानवरों के नाम लिखिए तथा गाय का चित्र बनाकर उसके सामने उसके बारे में पांच वाक्य लिखिए। पालतू जानवर यानी वे जानवर जिन्हें हम अपने घर में पालते हैं, जैसे गाय, बकरी, घोड़ा, ऐसे पांच जानवरों के नाम आप लिख दीजिए। उसके बाद गाय का चित्र बना दीजिए और गाय के बारे में पांच वाक्य लिखिए, जैसे गाय एक पालतू जानवर है, गाय को हम गौ माता कहते हैं, गाय का दूध बहुत पौष्टिक होता है। इसी तरीके से कोई भी आसान से पांच वाक्य आप यहाँ लिख सकते हैं। प्रोजेक्ट बनाने के लिए आप ए फोर साइज का पेपर ले लें, ड्राइंग शीट ले लें, या फिर आपको जो भी चीज़ आसानी से उपलब्ध हो जाए उस पर आप ये प्रोजेक्ट वर्क लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो क्या ध्यान रखना है? आपको इसको पूरा कर लेना है और रख लेना है, ठीक है? मैं आपको बताऊँगी कि ये आपको कब और कैसे भेजना है, ठीक है बच्चों? तो चलिए हम अब करेंगे आकलन। आकलन में एक गद्यांश दिया जाता है, वो गद्यांश आपको ध्यान से पढ़ना होता है और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं। तो इन प्रश्नों के उत्तर देने से पहले आपको कुछ बा, विशेष बातों का ध्यान रखना होगा। किन बातों का ध्यान रखना होगा ये मैं आपको समझा रही हूँ। जब आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आप एकदम सही उत्तर लिख पाएंगे, ठीक है बच्चों? तो गद्यांश यानी पैसेज में दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने के लिए निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। कौन-कौन सी बातें हैं ये? नंबर एक, गद्यांश को दो से तीन बार ध्यान से पढ़ना चाहिए। बच्चों, हमें एक बार में कभी-कभी नहीं समझ में आता, तो हमें क्या करना चाहिए? दो से तीन बार गद्यांश को ध्यान से पढ़ लेना चाहिए। नंबर दो, सभी प्रश्नों को ध्यान से पढ़ें फिर उत्तर लिखें। यानी गद्यांश को तो अच्छे से पढ़ा है, साथ ही ज़रूरी है कि हम प्रश्नों को भी ध्यान से पढ़ें। नंबर तीन, प्रश्नों के उत्तर गद्यांश में से ही छांटकर लिखनी चाहिए। बच्चों, कभी-कभी एक ही प्रश्न के दो उत्तर होते हैं, तो हमें कौन सा उत्तर लिखना है? जो हमें गद्यांश में दिया है। अगर बाहर से आपने उत्तर लिख दिया है, भले ही वो सही है, लेकिन उस प्रश्न के लिए आपको नंबर नहीं मिलेंगे। तो आपको कौन सा उत्तर लिखना है? जो आपको गद्यांश में दिया गया हो, ठीक है? प्रश्नों के जब आप उत्तर लिखें तो उसकी भाषा सरल होनी चाहिए, ठीक है? तो इन अगर हम बातों का ध्यान रखेंगे तो सभी उत्तर हम सही दे पाएंगे, ठीक है बच्चों? वेरी गुड। तो चलिए हम आकलन कर लेते हैं। ये गद्यांश पढ़ेंगे पहले ध्यान से। एक दिन रुचि अपनी माँ के साथ बगीचे में गई। बगीचे में रंग बिरंगी तितलियां थीं। रुचि तितली को पकड़ने के लिए भागी। माँ ने समझाया, रुचि, यदि तुम तितली को पकड़ोगी तो वह कैसे उड़ेगी? फूलों का रस कैसे निकालेगी? उसे खाना कौन खिलाएगा? तितलियों को उड़ने दो। उड़ती हुई तितलियां सुंदर लगती हैं। रुचि माँ के साथ पेड़ के नीचे बैठ गई। वह तितलियों को दूर से ही देखती रही।
गद्यांश तो हमने पढ़ लिया पूरा, अब यहाँ कुछ प्रश्न दिए हैं, उनके हमें उत्तर लिखने हैं। ऊपर दिए गद्यांश को पढ़कर इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। का प्रश्न है, रुचि किसके साथ बगीचे में गई? बताइए किसके साथ गई थी रुचि? माँ के साथ। वेरी गुड बच्चों, पेज नंबर 56 पर ये उत्तर आप मेरे साथ साथ अभी लिख लीजिए। यहाँ आपने एक बात ध्यान दी बच्चों? क्या बात ध्यान देने लायक है कि हमने उत्तर जो लिखा है उसमें बहुत सारी चीज़ें प्रश्न से ही ली हैं। जैसे देखो, रुचि रुचि सात बगीचे में गई, सात बगीचे में गई। हमने इसमें क्या शब्द जोड़ा है? सिर्फ़ माँ के। अगर हम ये शब्द जोड़ देंगे तो देखिए पूरा उत्तर सही बन गया। तो हमने सिर्फ़ क्या शब्द जोड़ा? माँ के साथ। तो ऐसे ही हमें सोचना और समझना है और सही उत्तर लिख देना है। उत्तर आसान था ना? दूसरा प्रश्न देख लेंगे। ख, बगीचे में कौन थी? जब रुचि माँ के साथ बगीचे में गई तो उसे क्या दिखा? वेरी गुड, बगीचे में रंग बिरंगी तितलियाँ थीं। आगे ग प्रश्न है, रुचि किसके नीचे बैठ गई? तो रुचि पेड़ के नीचे बैठ गई। देखो इसमें भी से ही उत्तर लिया गया है, लिया है और सिर्फ़ पेड़ के नीचे जोड़ दिया है और हमारा उत्तर सही बन गया है। तो ऐसे ही सरल भाषा में हमें उत्तर देने होते हैं। बच्चों समझ में आया आपको? लिखे आपने ये उत्तर? वेरी गुड। चलिए एक और आकलन कर लेते हैं आसान सा। सर्दी के दिन बहुत आनंददायक होते हैं। सर्दी की ऋतु में दिन छोटा होता है और रात बड़ी। रातें बहुत ठंडी होती हैं। इस ऋतु में सब ऊनी कपड़े पहनते हैं। इस ऋतु में किसान बहुत व्यस्त रहते हैं। ठंडी हवाएँ चलने पर सभी आग के पास बैठना पसंद करते हैं। यह फलों और फूलों की ऋतु है। इस ऋतु में अनेक सुंदर फूल खिलते हैं। हल्की धूप में क्रिकेट खेलने में बड़ा ही आनंद आता है। इसके भी हम प्रश्नों के उत्तर लिख लेंगे। ऊपर दिए गद्यांश को पढ़कर इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क प्रश्न क्या है?
सर्दी की ऋतु में दिन कैसे होते हैं? बताइए, सर्दी की ऋतु में दिन कैसे होते हैं? वेरी गुड, छोटे होते हैं। इसमें भी देखिए हमने प्रश्न से ही उत्तर लिया है और छोटे उसमें जोड़ दिया है तो हमारा उत्तर सही बन गया। सर्दी की ऋतु में दिन छोटे होते हैं। ख प्रश्न है, सर्दी की ऋतु में सभी कैसे कपड़े पहनते हैं? बताइए बच्चों। वेरी गुड, सर्दी की ऋतु में सभी ऊनी कपड़े पहनते हैं। अच्छा बच्चों, थोड़ा ध्यान दीजिए, यहाँ गर्म शब्द भी लिखा जा सकता था। सर्दी की ऋतु में सभी गर्म कपड़े पहनते हैं, लेकिन गर्म शब्द गद्यांश में नहीं दिया गया। दिया गया है? नहीं दिया गया, तो हम गर्म नहीं लिखेंगे। क्या लिखेंगे? ऊनी शब्द लिखेंगे, क्योंकि ऊनी शब्द हमारे गद्यांश में दिया गया है। अगर आप गर्म लिख देंगे तो उत्तर आपका गलत हो जाएगा। ठीक है बच्चों, समझ में आया कैसे आपको उत्तर लिखने हैं? वेरी गुड। कुछ प्रश्न और हैं, उन्हें भी देख लेंगे हम। अगला प्रश्न है ग, किस ऋतु में किसान बहुत व्यस्त रहते हैं? बताइए। हाँ, सर्दी की ऋतु में किसान बहुत व्यस्त रहते हैं। इसमें भी हमने उत्तर प्रश्न से ही लिया है। लिया है? हाँ, अब तो आपको समझ में आ गया होगा। घ प्रश्न है, हल्की धूप में कौन सा खेल खेलने में आनंद आता है? बताइए। वेरी गुड, हल्की धूप में क्रिकेट खेलने में आनंद आता है। समझ गए ना बच्चों आप? वेरी गुड। कोई भी चीज़ कठिन नहीं है, सब आसान है, सिर्फ एक दो बार इसको करने का प्रयास कीजिए। ठीक है बच्चों, कर लेंगे ना आप? वेरी गुड। साथ ही आप एफ ए वन के प्रोजेक्ट का भी ध्यान रखिए और जल्दी से उसको भी पूरा कर लीजिए। ठीक है, वेरी गुड। आगे आपको नया विषय पढ़ाऊंगी।